दोस्तों, alhabad high court की तरफ से बम्पर वैकेंसी आ चुकी है। लगभग 4000 भर्ती जो है निकाली गई है और notification जारी कर दिया गया है। ठीक है, तो 4000 के लगभग यानी उनतालीस सौ कुछ वैकेंसी है, लगभग 4000 मान सकते हो, जिसमें आपकी ग्रुप सी और ग्रुप डी दोनों की वैकेंसी है। और इसमें ग्रुप सी में आपकी jr assistant और प्लस stenographer की वैकेंसी है। Stenographer की जो वैकेंसी है भैया लगभग ग्यारह बारह सौ के आसपास, साढ़े ग्यारह सौ के आसपास वैकेंसी है, है ना। इसमें आ, हिंदी और इंग्लिश दोनों आ, के लिए है, यानी लगभग तीन सौ, साढ़े तीन सौ के आसपास इसमें जो है इंग्लिश के स्टेनोग्राफी के लिए है और बाकी हिंदी वालों के लिए है। तो अगर आप स्टेनो की तैयारी कर रहे हैं तो इस एग्ज़ाम को अच्छे से देना, प्रिपरेशन करके, और ये फॉर्म ज़रूर भरना है आपको। ठीक है, अभी ऑफिशियल साइट पर notification नहीं आया है, बहरहाल जो है जो ऑफिशियल notification है वो जारी हो चुका है। ठीक है, तो आपको मैं दिखा दूंगा स्क्रीनशॉट पर। इसमें जो सब्जेक्ट की अगर बात करें सिलेबस की, stenographer, देखिए जो बच्चे एसएससी stenographer की तैयारी कर रहे हैं उनको थोड़ा सा जो है दिक्कत हो सकती है मैथ को लेकर के, क्योंकि यहाँ पर मैथ पूछा जाएगा। इसमें सब्जेक्ट आपके चार कौन कौन से, मैथ है और उसके बाद आपका रीजनिंग इसमें नहीं है, मैथ है, जीके है, हिंदी और इंग्लिश, ये चार सब्जेक्ट है। हंड्रेड क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं और प्रत्येक यानी पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन के जो है होते हैं चारों सब्जेक्ट। प्लस इसमें स्किल टेस्ट का भी आपको जो है मार्क्स मिलते हैं। लगभग पचास क्वेश्चन का आपको स्टेनोग्राफी का टेस्ट होता है, पचास मार्क्स का। उसके साथ साथ आपकी इसमें टाइपिंग अलग से होती है, हिंदी की अलग टाइपिंग होगी, इंग्लिश की टाइपिंग अलग होगी, तो उसके भी मार्क्स आपको मिलते हैं लगभग पचास मार्क्स। ठीक है, तो भैया और बाकी चीज़ें जो है, जो सिलेबस है, नया जो सिलेबस आएगा उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता दूंगा। अभी ये पिछले सिलेबस के हिसाब से बताया मैंने। और इसमें जो assistant, jr assistant की जो वैकेंसी है, ठीक है, वो भी काफ़ी वैकेंसी, और ग्रुप डी की भी काफ़ी सारी वैकेंसी, लगभग दो हज़ार के आसपास जो है इसमें ग्रुप डी की वैकेंसी है। तो आपने दसवीं पास कर रखा है तो भी आप इसको भर सकते हो। और stenographer के लिए देखिए ग्रेड आ, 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 मतलब इसमें ग्रेड एक सौ मतलब अट्ठाईस सौ ग्रेड पे की वैकेंसी है, तो इसमें ग्रेजुएशन मांगी गई है। बाकी आप जो है jr assistant में टेन प्लस टू है I think, और बाकी मैं आपको देख करके यानी आप चेक कर सकते हो बाकी की चीज़ें। और साथ ही साथ इसमें ट्रिपल सी वगैरह भी मांगते हैं, तो अगर आपने ट्रिपल सी किया हुआ है तो आप इस फॉर्म को ज़रूर भर भरेंगे। और मैथ की तैयारी में अभी जो है, अभी आप मैथ जो है पहले एसएससी stenographer का एग्ज़ाम दे लीजिए, उसके बाद मैथ पढ़ना स्टार्ट कीजिए आराम से। ठीक है, क्योंकि सी I S F की जो भर्ती है, है ना, आपने फॉर्म भरा होगा उसमें, उसमें भी मैथ है, तो आपको मैथ पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, और steno का ये एग्ज़ाम हो ही जाएगा आपको चौदह पंद्रह तारीख के आसपास, है ना, चौदह से स्टार्ट होंगे, तो वो हो जाएगा एसएससी का जो है। बाकी फिर आप मैथ को अच्छे से पढ़ना स्टार्ट कीजिए। मैं कोशिश करूंगा कि मैथ का एक सेपरेट चैनल बनाऊं और बहुत ही बेसिक तरीके से, यानी उस बच्चे को जिसने कभी मैथ पढ़ा नहीं है टेंथ के बाद, मैंने भी टेंथ के बाद मैथ नहीं पढ़ा था, बायोलॉजी से मैंने किया है, तो मैंने किस तरह से सीखा है उसी तरह से आपको मैं सिखाने की कोशिश करूंगा। तो मैथ से घबराना नहीं है। बाकी की और जो बाकी चीज़ें हैं हिंदी, इंग्लिश और जीएस वगैरह, उसकी आप अच्छे से तैयारी करते रहें। और भर्ती जो है आ चुकी है। बाकी इसके बारे में डिटेल्स में मैं आप, आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा सिलेबस क्या रहेगा और बाकी की चीज़ें, स्किल टेस्ट वगैरह सारी की चीज़, सारी सारी की सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video.